खबर बल्या जिनफसे जहां पुरे प्रदेश में कोविड-19 का प्रप्रोप भयावा रूप ले रहा है लोग बीमार पड़ रहे हैं यहां तक कि कुछ लोगों को संक्रमाण ने अपने ज़द में ले रखा है जिले में सेक्रम लोगों की जान भी जा चुकी है इस बीच उत्रप्रदेश के बल्या जिले के बिजेपी विदायक सुरेंदर शिंग का गौमोत्र पीते हुए एक बीडियो वाइरल हुआ है जिसमें विदायक जी जनता से अपील कर रहे हैं कि गौमोत्र पीजिये कोरोना भगाई है गौमोत्र और पतंजली का गौधन अर्क पीने से कोरोना वाइरस पर विजेपाना संभा हुए विदाइक जी कह रहे हैं कि वह रोज सुबा खाली पेट कौमोत्र और पतंजली का गोधन अर्क एक गिलास पानी में पांस धक्कन मिला कर पीते हैं जिससे वह अठारा घंटे लोगों के साथ रहते हैं फिर भी कोरुना मुक्त हैं मलेजन फसे ओमा कांत विश्व कर्मा के रिपोर्ट कि पातंजली का गोधन अर्क है पातदिव्य पातंजली का गोधन अर्क है मैं सुबेरे रोज दातून करने के बाद खाली पेट पांच धक्कन पांच धक्कन ठंडा पानी में मिलाकर पीतां और इसका लाव इसमें बैग्यानी के तर तो क्या है इसका ज्यान मुझे नहीं है मैं पहले भी आप सबसे आग्रफ किया था कि यही सेवन करके मैं लगातार 18 गंटा समाज में रखता हूँ आप सब के बीच में रखता हूँ उसके बाद इस्वास के तो अनुभव अपने अनुभव को आप तक भेजने का प्रयास करता हूँ और मैं पुना आप सब से आग्रफ करता हूँ अपना स्वय में आज दिखा करके कि मैं भी पीता हूँ आप लोग बन में संकोच मत करिये मुझे तो अब इतना तक भी स्वास पूरा हो गया है कि केवल और केवल गाय गोमुत्र गोधन अर्ख या गोमुत्र का सेवन करके कुरोना जैसी महमारी महमारी पर नियंतन पाया जा सकता है भले पिज्ञानिस को स्रिकार करेगा